Hi friends, welcome to our channel Your Basta dot com. मैं पंकज आज आपके लिए लेके आया हूं क्लास टेंथ का intro class of exercise 1.1। बात करते हैं Euclid's division lemma. क्या है ये Euclid's division lemma? सबसे पहले मैं एक एग्जांपल लेता हूं, आफ्टर that इसको क्लियर करता हूं कि what is Euclid's division lemma. तो मैं पहले लेता हूं let a positive number 6। Okay, मैंने कोई एक नंबर ले लिया 6 और इसको मैंने डिवाइड किया 2 से। नाउ 2 3 जा 6, मैंने 6 टाइम और 3 टाइम्स में इसको डिवाइड किया और रिमाइंडर we get 0। तो क्या मैं इस 6 को, क्या मैं इस 6 को लिख सकता हूं 2 इंटू थ्री प्लस 0? अगर मैं 6 को लिख दूं 2 इंटू थ्री प्लस 0 तो क्या ये करेक्ट है? बिल्कुल करेक्ट है। तो बेसिकली Euclid's division lemma में हमको यही सीखना है कि अगर किसी भी पॉजिटिव नंबर, लेट करते हैं कोई पॉजिटिव नंबर है ए, अगर हम इसको डिवाइड करते हैं किसी नंबर बी से तो we get a is equal to B Q plus R, where a is the dividend, b is the divisor, q is the quotient and r is the remainder. Proof करते हैं इस चीज को। और let another number 7 and divisor 2, we get in 3 times 6 and five, uh, get remember 0 1। मैंने कोई एक नंबर लिया 7 और उसको 2 से अगेन डिवाइड किया इन 3 टाइम्स, 2 3 जा 6 और रिमाइंडर मेरे पास कितना बच गया, 1 बच गया। मैंने क्या कहा कि जो अपना डिविडेंड है यानी कि 7, वो किसके इक्वल होता है, b इंटू क्यू, यानी कि डिवीजर इंटू क्वेश्चन, यानी 2 इंटू 3 के, और प्लस में रिमाइंडर, रिमाइंडर अपने पास कितना बचा 1। देखते हैं क्या ये करेक्ट है। 7 is equal to 2 3 जा 6 plus 1 is equal to what, 7। Yes, left hand side is equal to right hand side, so it's correct. तो बेसिकली Euclid's division lemma हमें क्या बताता है कि अगर किसी भी पॉजिटिव नंबर में, कोई भी पॉजिटिव टू पॉजिटिव नंबर ले लें A and B such that, uh, A is greater than B, हमने टू नंबर ले लिया A B such that A is greater than B, और जब हम बी से ए में क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं, तो we always get A is equal to B Q plus R, यानी कि जो अपना डिवीजर होता है एंड क्वेश्चंट होता है, इन दोनों का मल्टीप्लाई में जब हम रिमाइंडर जोड़ते हैं तो हम क्या प्राप्त करते हैं, डिविडेंड प्राप्त करते हैं। बेसिकली यही है Euclid's division lemma. कुछ और बात करते हैं, फैक्टर की बात करते हैं।
जब अपना रिमाइंडर क्या आ जाए, जीरो आ जाए। ध्यान दें कि जब अपना रिमाइंडर क्या आ जाए, जीरो आ जाए, तो वहां पे जो अपना डिविडेंड होता है, सॉरी जो अपना डिवीजर होता है और क्वेश्चन होता है, वो दोनों क्या होते हैं, फैक्टर होते हैं किसके, डिविडेंड के। फॉर एग्जाम्पल मैंने क्या लिया सिक्स, मैंने टू से डिवाइड किया, three times six, remainder we get zero. तो यहां पे क्या देख सकते हैं कि two and three both are the factor of six, यानी कि ये जो सिक्स है ये ना सिर्फ टू से कटेगा बल्कि थ्री से भी कटेगा। But if we not get remainder zero, यानी कि हमारा रिमाइंडर अगर जीरो के इक्वल नहीं है तो ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। Then केवल जो हमारा डिवीजर होता है वो भी फैक्टर हो, क्वेश्चन फैक्टर हो, ये कह पाना मुश्किल होता है। यानी कि ये दो चीजें हमको यहां से मिली कि जब हमारा रिमाइंडर क्या हो, जीरो हो, तो वहां पे जो हमारा डिवीजर होता है और क्या क्वेश्चन होता है, वो दोनों क्या होते हैं, फैक्टर होते हैं डिविडेंड के। But R is not equal to zero, when remainder is not equal to zero then it's not. Okay, आगे बढ़ते हैं, Euclid's division lemma पे कुछ और क्वेश्चंस हम सॉल्व करते हैं, ठीक है। लेट एनी पॉजिटिव नंबर, कोई भी एक पॉजिटिव नंबर लेते हैं, मैंने कोई सेवनटीन ले लिया, इज इक्वल टू, मैंने इसको डिवाइड किया फोर से, in four times we get sixteen and find remainder one. हमने एक फार्मूला पढ़ा था, dividend is equal to divisor into quotient और प्लस में रिमाइंडर। हमने ये फार्मूला पढ़ा था। बेसिकली मैंने क्या कहा, डिविडेंड को हम किससे जानते हैं, ए से, डिवीजर को किससे जानते हैं, बी से, क्वेश्चन को किससे जानते हैं, क्यू से, और रिमाइंडर को किससे जानते हैं, आर से। यानी कि अगर हम बात करें डिविडेंड, डिवीजर, क्वेश्चन और रिमाइंडर को रिप्रेजेंट करने के लिए, तो हम प्रयोग में क्या करते हैं, ए को लेते हैं एज ए डिविडेंड, बी को लेते हैं एज ए डिवीजर, क्यू को लेते हैं as a question and R को लेते हैं एज ए रिमाइंडर, ठीक है। अब इस फॉर्मूले को, इस फॉर्मूले को मैं अगेन वेरीफाई करता हूं कि अगर अपना डिविडेंड सेवनटीन है और डिवीजर मेरा क्या था, फोर था, तो मैंने क्या किया, मुझे क्वेश्चन मिल गया फोर और रिमाइंडर मिल गया कितना, वन। और ये फार्मूला करेक्ट है, इसके लिए मैंने क्या किया, फोर फोर जा सिक्सटीन और प्लस में वन यानी सेवेंटी इज इक्वल टू सेवेंटी। बिल्कुल जो अपना डिविडेंड होता है वो क्या होता है, divisor into quotient plus remainder के इक्वल होता है। बात समझ में आई। अब ये तो मैंने बताया कि A is equal to always B Q plus R होता है, जहां पे डिपेंड करता है कि हमारे पास ए क्या है और बी क्या है, उसके हिसाब से जो हमारा क्यू और आर है ये अपने आप को क्या करेंगे, एग्जिस्ट करेंगे। जो हमारा बी होगा, जो हमारा डिविडेंड होगा, उसके हिसाब से ही बी और क्यू अपने आप को क्या करते हैं, एग्जिस्ट करते हैं। लेकिन Euclid's division lemma ने हमें यह बताया कि A is equal to always B Q plus R होता है। हमें Euclid's division lemma ने क्या बताया कि ऑलवेज, हमेशा जो हमारा ए होगा मींस डिविडेंड होगा, वो ऑलवेज हमेशा बी क्यू प्लस आर यानी कि divisor into quotient plus remainder के क्या होगा, इक्वल होगा। फॉर एग्जाम्पल हमने तीन ऐसे एग्जाम्पल लिए जहां पे मैंने प्रूव किया कि जो डिविडेंड होते हैं वो divisor into quotient plus remainder के इक्वल होता है। बात समझ में आई ना? तो चलिए हम आगे आगे बढ़ते हैं अपने Euclid's division algorithm के क्या है इसके बारे में जानते हैं। Before that pause the video and note it down. चलिए बात करते हैं हम Euclid's division algorithm की। क्या होता है, देखिए जब हम फाइंड करते हैं टू किसी भी दो नंबर के एचसीएफ की, जब हम किसी भी दो नंबर का एचसीएफ फाइंड करने जाते हैं तो हमें क्या नीड होता है कि सबसे बड़े, जो बड़ा वाली संख्या होती है, जो सबसे बड़ी संख्या होती है, उसमें हम छोटी संख्या का क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं। हमने पढ़ा था पिछले निचले क्लासेस में कि सपोज करो कि हमें सिक्स और आ, ऐसे कर लें कि थ्री एंड एट का मुझे एचसीएफ निकालना है, ठीक है। तो हम क्या करते थे, एट में हमने क्या किया, थ्री का डिवाइड दिया। वैसे तो बहुत सारे तरीके होते हैं, लेकिन मैं पर्टिकुलर इस तरीके की बात कर रहा हूं। मैंने थ्री में एट में थ्री का डिवाइड दिया, थ्री टू जा सिक्स, मेरे पास क्या बचा, टू। अब मैंने क्या किया, इस टू में डिवाइड दे दिया किसका, थ्री में, यानी कि थ्री को मैंने क्या बना दिया, एज ए डिविडेंड, और टू को मैंने क्या बना दिया, जो रिमाइंडर था उसको मैंने क्या बना दिया, डिविजर बना दिया। अब मैं क्या करूंगा, फिर डिवाइड दूंगा, टू वन जा टू, now we get one. Same, जब तक मेरा, मेरा मोटो क्या था कि मुझे ये सॉल्व नहीं कराना था, ये तो आपको आता है। मैं यहां क्या दिखा रहा हूं कि मैं, मैंने क्या किया, मैंने एट में थ्री का डिवाइड दिया टू टाइम्स, मेरे पास टू रिमाइंडर बचा। मैं उसी रिमाइंडर से मैंने क्या किया, फिर जो डिवीजर था उसको डिविडेंड बनाया और उस रिमाइंडर को मैंने क्या बना दिया, डिवीजर बना दिया। मैं फिर वन टाइम्स में टू यहां पे लगाऊं, फिर मुझे क्या मिल गया, वन मिल गया। लेकिन अभी तक मेरा रिमाइंडर जो था वो जीरो नहीं आया, और इसको मैं क्या करूंगा, स्टिल ऑन टू को मैं फिर एज ए डिविडेंड यूज करूंगा और वन टू जा टू, और रिमाइंडर मेरे पास क्या बच गया, जीरो। देन अब मैं क्या कह सकता हूं कि the HCF of three and eight is one. One क्यों? क्योंकि वन से ही मुझे रिमाइंडर क्या मिला, जीरो मिला। ये होता है Euclid's division algorithm, ठीक है ना। पर्टिकुलर इस, इस स्टेप को, एक स्टेप है Euclid's division algorithm, एक स्टेप है, तो पर्टिकुलर इस स्टेप को ही हम क्या कहते हैं, Euclid's division algorithm. अब मैं इसको थोड़ा सा और क्लियर करता हूं कि मैं जब, अ, दो नंबरों का एचसीएफ फाइंड करने जाऊंगा तो अगर हमारा रिमाइंडर जीरो मुझे मिलता है, अगर मुझे रिमाइंडर क्या मिल जाए, जीरो मिल जाए, when we get remainder zero, ध्यान रहे, तो उसका जो डिवीजर होता है वही क्या होता है, एचसीएफ ऑफ बोथ नंबर्स, दोनों नंबरों का क्या होता है, एचसीएफ होता है। बट अगर हमें रिमाइंडर जीरो नहीं मिला, अगर हमें रिमाइंडर जीरो नहीं मिला, इन केस मैं उसको क्या करूंगा, Euclid's division lemma पे ही सॉल्व करूंगा। और Euclid's division lemma क्या कहता है, A is equal to B Q plus R. मैं इसको फॉर एग्जांपल और भी बेहतर तरीके से क्लियर करता हूं सेम एग्जांपल पे। मैंने एट लिया, मैंने इसको थ्री से डिवाइड किया, थ्री टू जा सिक्स, रिमाइंडर क्या बच गया मुझे, जीरो। Euclid's division lemma क्या कहता है कि अगर एट हमारा क्या है, डिविडेंड है, और डिवीजर मेरा क्या है, थ्री है, और क्वेश्चन कितना है, टू, और रिमाइंडर मुझे कितना मिल गया, टू। यही तो है ना Euclid's division lemma, यही तो है ना बेसिकली। बट मैंने क्या कहा कि जब तक रिमाइंडर जीरो नहीं मिलेगा तब तक इस कंडीशन को, यानी इस कंडीशन को मैं क्या करूंगा, ऑन रखूंगा। It means कि अगर, अगर मुझे क्या मिल गया, रिमाइंडर टू मिल गया, नॉट इक्वल टू जीरो मिला, तो मैं फिर सेम प्रोसेस, मैं अब जो डिवीजर था उसको क्या बना दूंगा, एज ए डिविडेंड बना दूंगा, ठीक है। और जो हमारा रिमाइंडर था उसको क्या बना दूंगा, डिवीजर बना दूंगा। और मुझे क्वेश्चन न्यू क्या मिल गया, टू वन जा टू। देखो ना, मैंने थ्री से डिवाइड किया, टू वन जा टू, रिमाइंडर क्या बच गया, वन, ठीक है। यानी टू वन जा टू और रिमाइंडर मुझे क्या मिल गया, वन। मैंने फिर कहा कि अभी भी मुझे रिमाइंडर क्या, जीरो के इक्वल नहीं मिला, और जब तक मेरा रिमाइंडर जीरो नहीं हो जाएगा तब तक मैं इस प्रोसेस को, यानी कि A is equal to B Q plus R, यानी कि Euclid's division lemma को मैं क्या करूंगा, ऑन रखूंगा। और मैंने क्या किया, टू को फिर क्या बना दिया, एज ए डिविडेंड, यानी कि फिर जो डिवीजर था मैंने उसको क्या बना दिया, डिविडेंड बना दिया। और ये इक्वल हो गया डिवीजर, यानी कि जो रिमाइंडर था वो डिवीजर बन गया, इनटू क्वेश्चन और प्लस में रिमाइंडर, और यहाँ अपना रिमाइंडर कितना आ गया, जीरो। जब, जब हमारा रिमाइंडर क्या हो जाए, जीरो हो जाए, तो उसी का जो हमारा डिवीजर होता है वही क्या होता है, एचसीएफ होता है। ये स्टेप Euclid's division algorithm में आता है। बात समझ में आई ना? लिसन, मैंने क्या किया, एक बार से फिर मैं अपनी बातों को रिपीट करता हूं। मैंने क्या कहा, गिवन या फिर ऐसे कह लें, to find, to find HCF of two number A and B, A and B such that A is greater than B, we need, we need to remember remainder zero. ठीक है ना। मैंने क्या कहा कि हमको एचसीएफ फाइंड करने के लिए किसी भी दो नंबरों का, मैंने ए और बी ले लिया, जहां ए क्या है, बड़ा है बी से, मुझे क्या एचसीएफ फाइंड करना है दो नंबरों का, तो मुझे क्या नीड होगा, रिमाइंडर जीरो की। अगर मुझे रिमाइंडर क्या मिल गया, जीरो मिल गया, इट मीन्स कि मेरा एचसीएफ निकल गया। नहीं, उस केस में मैं क्या करूंगा, जो हमने Euclid's division lemma को यूज किया है उसको मैं क्या करूंगा, स्टिल ऑन, ऑन रखूंगा, कंटिन्यू रखूंगा। ठीक है ना। जब तक रिमाइंडर जीरो नहीं आता तब तक मैं इस वाले को प्रयोग में लाता रहूंगा। जैसे हमारा रिमाइंडर क्या जीरो मुझे मिल जाएगा, मेरा एचसीएफ भी मुझे मिल जाएगा। ये होता है Euclid's division algorithm. मैं बात करूंगा कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक में, before that pause the video and note it down. Okay, अब मेरे पास एक ऐसा टॉपिक है जिसपे मैं थोड़ी सी चर्चा करना चाहूंगा। When a is equal to B Q plus R, इसको हमने अच्छी तरह से समझ लिया है। When a is equal to B Q plus R, then what is the possible value of R. मैंने क्या कहा कि जब ए हमारा बी क्यू प्लस आर के होगा तो हमारा जो पॉसिबल वैल्यू होगी रिमाइंडर की वो क्या होगी। तो मैं यहां क्लियर कर दूं कि जो भी हमारा रिमाइंडर होता है वो ऑलवेज या तो जीरो के इक्वल होगा या वो जीरो से क्या होगा, बड़ा होगा, एंड या तो वो इक्वल, सॉरी, वो ऑलवेज बी से क्या होगा, छोटा होगा। क्या आप इस कंक्लूजन को समझ पा रहे हैं? मैं क्लियर करता हूं कि अगर a is equal to B Q plus R है तो जो हमारा रिमाइंडर की पॉसिबल वैल्यू होगी वो क्या होगी, या तो वो रिमाइंडर जीरो के इक्वल होगा या फिर उससे क्या होगा, बड़ा होगा, या फिर वो बी की वैल्यू से ऑलवेज क्या होगा, स्मॉलर देन, छोटा होगा। कैसे, मैं चेक करता हूं। सपोज करते हैं कि a is equal to six Q plus R है। मैं लेट कर लेता हूं कि कोई मेरे पास एक नंबर ए है और मैं उसको सिक्स से क्या करता हूं, डिवाइड करता हूं।
ये सिचुएशन है इस तरह से कि मेरा रिमाइंडर जीरो होगा। हमने कभी भी एक ऐसा डिवाइड नहीं किया होगा कि हमारा रिमाइंडर निगेटिव आ जाए, चाहे वो निगेटिव वन हो, चाहे वो निगेटिव ए हो। मैं कोई भी वैल्यू ले लेता हूं, एम ले लेता हूं, माइनस एम के फॉर्म में। क्या कभी अपना रिमाइंडर माइनस एम के फॉर्म में आया है? फॉर एग्जाम्पल कि माइनस एम कब होगा, ठीक है ना, और क्यों नहीं माइनस एम आता है, मैं इसकी थोड़ी सी चर्चा कर लेता हूं। लेट करते हैं, मेरे पास एक कोई नंबर एट है और मेरे पास थ्री है इसको काटने के लिए, यानी कि मेरे पास डिविडेंड कितना है एट और डिवीजर कितना है थ्री। लेट करते हैं क्यों माइनस एम नहीं आता है, रिमाइंडर क्यों माइनस के फॉर्म में नहीं आता। या तो मैं थ्री टू या सिक्स करूं और रिमाइंडर मुझे क्या मिल जाए टू, यानी कि ये जीरो से बड़ा है और जो बी है उससे क्या है, छोटा है। क्या माइनस ये आ सकता है? आ सकता है, बट उसकी एक कंडीशन है कि मैं इसको थोड़े से आगे ले चलूं, यानी कि थ्री टू जा सिक्स ना करके थ्री थ्री जा क्या कर दूं, नाइन कर दूं, और तब जाके एट में से नाइन जाएगा तो कितना बचेगा, माइनस वन। बट ये कंडीशन डिवीजर में होता ही नहीं है, डिवाइड में ये कंडीशन तो होता ही नहीं है। हमने हमने ऑलवेज यही पढ़ा है कि जब हम डिवीजर से डिविडेंड को काटने जाते हैं तो टेबल कुछ इस तरह से पढ़ते हैं कि या तो वो डिविडेंड के इक्वल हो जाए या फिर वो डिविडेंड से क्या हो, छोटा। हमने कभी ऐसा नहीं पढ़ा कि जो हमारा डिवीजर है उसका टेबल हम इतनी टाइम से पढ़े कि वो डिविडेंड से क्या हो जाए, बड़ा हो जाए, ऐसा तो कभी हमने पढ़ा ही नहीं। तो ये ये जो प्रोसेस है ये तो रॉन्ग है, या तो वो डिविडेंड होगा, ठीक है ना। अब मैं क्लियर करता हूं इस वाले पोर्शन को, इस वाले पोर्शन को मैं क्लियर करता हूं कि जब मैं किसी भी नंबर में एट में मैं थ्री का डिवाइड करने जाऊंगा तो या तो वो क्या होगा, डिविडेंड के इक्वल होगा या तो छोटा होगा। तो बात समझिए, अगर इससे छोटा होगा, कोई भी वैल्यू छोटी होगी, ठीक है ना, मैंने थ्री टू जा सिक्स किया तो रिमाइंडर हमारा क्या होगा, ऑलवेज बी से छोटा होगा। और या फिर आ, ऐसा भी हो सकता है कि अपना डिवीजर क्या हो, फोर हो, तो फोर टू जा क्या हो जाए, एट हो जाए, तो ये हमारे पास रिमाइंडर क्या बचेगा, जीरो बचेगा, निगेटिव तो आएगा नहीं। तो ये पोर्शन हमने क्या किया, क्लियर किया। I think आपको भी ये क्लियर हो चुका होगा कि जो हमारा रिमाइंडर होगा वो जीरो के या तो इक्वल होगा, कुछ कंडीशन ऐसे बनेंगे कि इक्वल हो जाए, बट ऐसी कंडीशन कभी नहीं होगी कि ये जीरो से क्या हो जाए, छोटी हो जाए। तो या तो वो जीरो की इक्वल और या फिर जीरो से बड़ी होगी। रिमाइंडर बी से छोटा क्यों होता है कि देखो बी से बड़ा कब होगा, मैंने एट में थ्री से क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया, ठीक है ना, और मैंने थ्री टू जा सिक्स ना लिख के थ्री वन जा मैंने क्या लिख दिया, थ्री लिख दिया, और मुझे लग गया क्या, फाइव।
मुझे मिल गया फाइव। अब ये रिमाइंडर क्या है, थ्री से बड़ा है, बट ये कंडीशन भी हमारा क्या होता है, रॉन्ग होता है, क्योंकि इसके बारे में भी हमने पढ़ा है कि जब भी हम डिवाइड देंगे तो वो मैक्सिमम अटेम्प्ट, वो मैक्सिमम अटेम्प्ट हमने क्या किया, हम वो, मैक्सिमम अटेम्प्ट तक जाएंगे कि जहां तक वो उससे क्या हो, छोटी हो या वो फिर उससे इक्वल हो जाए। ये तो मिनिमम हो गई ना, थ्री वन जा थ्री, ठीक है। जब मेरे पास ऑप्शन है कि थ्री टू जा सिक्स में कर लूं तो मैं थ्री वन जा थ्री क्यों करूंगा, तो इस वजह से रिमाइंडर क्या होता है, ऑलवेज जो रिमाइंडर होता है वो बी से ऑलवेज छोटी होती है, मिनिमम होती है। बात समझ में आ रही है ना। तो रिमाइंडर जो हमारा होगा वो ऑलवेज जीरो से या तो इक्वल या तो उसके बड़ा, और बी से यानी डिवीजर से ऑलवेज क्या होगा, छोटा होगा। ये चीज हम ध्यान में रखेंगे। तो यहाँ पे अब मैं, अ, क्लियर करता हूँ, अ, थोड़ी सी और चीज कि अगर a is equal to given six Q plus R, तो अपना पॉसिबल रिमाइंडर कितना होगा, या तो वो जीरो होगा या तो वो क्या होगा, सिक्स से छोटा होगा, सिक्स भी नहीं होगा, सिक्स से छोटा होगा, यानी one two three four five, बस ये अपना पॉसिबल रिमाइंडर होगा। अगर मैं बात करूं ए इज इक्वल टू कितना, एट बी प्लस आर हो, तो रिमाइंडर कितना होगा, या तो वो जीरो होगा या तो one two three four five six and seven होगा, यानी कि डिवीजर से छोटा होगा। ये अपने पॉसिबल क्या हो जाएंगे, रिमाइंडर हो जाएंगे। अंडरस्टैंड। चलते हैं अपने, अपने अगले टॉपिक की तरफ। Before that pause the video and note it down. Okay, तो चलिए अभी हम कुछ एग्जांपल्स करते हैं ताकि, अ, जो भी हमने टॉपिक क्लियर किया उसके बारे में थोड़ा सा और भी ज़्यादा हम जस्टिफाई कर सकते हैं उस चीज़ को, ठीक है। अ, पहला अपना एग्जांपल है using Euclid's division algorithm, find the HCF of 867 and 225। Clearly मैं यहाँ क्या लिखूंगा, clearly 867 is greater than 225, 867, 867 is greater than 225। Now जो संख्या बड़ी होती है हम उसमें डिवाइड देते हैं किसको, छोटे वाले से। तो मैंने क्या किया, 867 में 225 का डिवाइड दिया। अब देखते हैं कितनी टाइम्स जाता है, 3 टाइम्स देखते हैं, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, हैंड में वन, थ्री टू जा six one seven and three to जा सिक्स। क्लियर। अब मैं इसको सब्ट्रैक्ट करता हूँ, seven, uh, minus five two, six minus seven, ठीक है ना, कैरी करेंगे, सिक्सटीन माइनस सेवन कितना बचेगा अपने पास, 9, ठीक है, और यहां बचेगा seven, seven minus six is equal to one. अब देखो मैंने क्या कहा कि क्वेश्चन में using euclid division algorithm, और एल्गोरिदम क्या कहता है, ये एक स्टेप बनाता है कि आप स्टेप बाय स्टेप आप क्या करो, मुझे फाइंड करके दो, दो नंबरों का एचसीएफ। तो मैंने क्या कहा कि यूजिंग, या फिर ऐसे लिख सकते हैं by Euclid's division, मैं किसकी बात करूंगा, मैं लेमा की बात करूंगा, Euclid's division lemma. मैंने क्या प्राप्त किया कि जब मैं 867 को डिवाइड कर रहा हूं 225 से, तो we get question 3 and remainder 192। अब मैं ये क्यों लिख रहा हूं, क्योंकि ये एक स्टेप है और इस स्टेप को मैं तब तक ऑन करूंगा जब तक we get zero, जब तक मैं रिमाइंडर को जीरो ना फाइंड कर दूं, ठीक है ना, तब तक मैं। अब ये जो हमारा Euclid's division lemma है ये मुझे बताता है कि अभी तक हम लोगों ने एचसीएफ फाइंड नहीं किया है because remainder is not equal to zero. Now मैं इसको कंटिन्यू रखता हूं। अब मैं क्या करूंगा, 192 से 1, अब ये मेरा क्या हो गया स्टेप 1। अब मैं बात करूंगा स्टेप 2 की, 192 से मैं डिवाइड करूंगा अब किसको, 225। नाउ वन टाइम, uh, 192, 5 से 2 जाएगा 3 बचेगा, यहां बचेगा कितना 12, 12 से 9 जब मैं सब्ट्रैक्ट करूंगा कितना बचेगा 3, एंड ये तो कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है ना। अब मैं क्या करूंगा, अब मैं फिर वही करूंगा ये वाली बात by Euclid's division lemma. Euclid division lemma को यूज करके मैंने क्या फाइंड किया कि जब मैं 225 को डिवाइड कर रहा हूं बाई 192 से, तो क्वेश्चन मुझे क्या मिल रहा है 1 एंड वी गेट रिमाइंडर 33। अब जब मैंने इस सेंटेंस को लिखा कि लेमा Euclid's division lemma से मैंने क्या देखा कि भाई मेरा रिमाइंडर तो जीरो के इक्वल है ही नहीं, तो मैं यहाँ लिख सकता हूँ भाई कि remainder is not equal to zero, remainder is not equal to zero. और यही मुझे बताता है कि मैं क्या करूंगा कि जब रिमाइंडर जीरो के इक्वल नहीं है तो मैं इस स्टेप को क्या करूंगा, ऑन करूंगा। अभी मैं क्या करता हूं, अभी मेरे पास, अ, रिमाइंडर जीरो नहीं है तो मैं इसको और सॉल्व करूंगा, ठीक है ना। यहाँ पे मैं इसको, अ, हटा देता हूँ और मैं इसको और सॉल्व करूंगा। अब मैं क्या करूंगा, फिर नाउ मैं 33 से डिवाइड करूंगा किसको, टू, अ, वन नाइन्टी टू को, 192 को मैं डिवाइड करूंगा, ठीक है ना, क्योंकि, अ, वी हैव नॉट रिमाइंडर जीरो, और मैं तब तक डिवाइड करूंगा भाई जब तक मुझे रिमाइंडर क्या जीरो ना मिल जाए। तो मैं अब यहां से डिवाइड करता हूं, कितनी टाइम्स कटेंगे, I think, uh, uh, 6 time, 7 time, 7 time तो ज़्यादा हो जाएगा, 6 टाइम करते हैं। 6 थ्री जा एटीन, एंड में 1, 6 थ्री जा एटीन और 1, 18 और 1 हो जाएगा 19, ओह, बड़ा हो गया ये। तो मैं क्या करता हूँ, मैं 5 टाइम्स कर लेता हूँ, ठीक है ना। और 5 थ्री जा 15, हैंड में 1, और 5 थ्री जा 15, 1 16। नाउ, We get 12 minus five seven and eight minus six two, और नाउ ये तो कैंसिल हो जाएगा। अब फिर मैंने क्या देखा, ये मेरा क्या था स्टेप टू, ये मेरा था स्टेप थर्ड, ठीक है ना। मैं इसे थोड़ा सा क्लीन करता हूं ताकि मुझे एनफ स्पेस मिल जाए। अब मेरे पास क्या है, by Euclid's division lemma we get 192 is equal to 33 into 5 plus remainder कितना बचा हमारे पास 7, और now remainder is not equal to 0। और जब रिमाइंडर मुझे 0 नहीं मिला तो मैं अभी भी इसको क्या करता हूँ, ऑन रखता हूँ। अब मैं चलूंगा किसमें, स्टेप फोर की तरफ। स्टेप फोर अपना क्या होगा, अब मैं 27 में डिवाइड दूंगा किसका, 33 का। इन वन टाइम 27, 13 से 7 जाएगा, कितना बचेगा 6, और यहाँ क्या बचा, आ, यहाँ बचेगा कुछ नहीं, ओके ना। तो टोटल मुझे 6 मिला। और मैं फिर लिखूंगा by Euclid's division lemma we get, मैं यहाँ थोड़ा सा क्लीन कर लेता हूँ ताकि मुझे एनफ स्पेस मिल जाए, ठीक है। We get 33 is equal to 27 into में 1 और प्लस में कितना 6, okay. Now remainder is not equal to 0, remainder अभी भी मेरा 0 के इक्वल नहीं है, इसलिए मैं अभी भी इसको क्या रखूंगा, स्टिल ऑन रखूंगा। स्टेप फोर, और अब आप बात आ गई स्टेप फाइव की। मैंने क्या किया, मैंने फिर सिक्स में ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन को सिक्स से डिवाइड किया, in four time we get twenty four, now remember remainder zero. और मैं फिर बात करूंगा by Euclid's division lemma we get 27 is equal to 6 into 4 and plus में क्या, रिमाइंडर 3। अभी भी रिमाइंडर मेरा 0 नहीं आया। अब जब रिमाइंडर मेरा 0 नहीं आया तो मैं अभी इसको फिर क्या करूंगा, ऑन रखूंगा। और अब मैं चलूंगा स्टेप 6 पे। मैं इसको क्लियर कर लूं, ठीक है, इसको मैं क्लीन कर लूं। चलो स्टेप 6 की तरफ बढ़ते हैं। अब मैं 3 में, 3 से मैं फिर डिवाइड करूंगा किसको, 6 को, और in 2 times we get remainder 0। तो यहां मैं लिखूंगा by Euclid's division lemma we get, we get 6 is equal to 3 into 2 plus 0। और मैंने क्या कहा था कि जब रिमाइंडर we get 0 तो उसी का जो बी होता है यानी कि डिवीजर होता है वो क्या होता है, एचसीएफ होता है। So the HCF of what? Question क्या था हमारा? 867 and 225 is 3। बात समझ में आई? तो मैं यहाँ पे ये, ये शो करना चाहता हूं कि अगर रिमाइंडर हमारा जीरो नहीं आएगा तो मुझे ऐसे ही step by step, step by step, step by step मुझे Euclid's division lemma का यूज करना पड़ेगा, उनका हेल्प मुझे लेना पड़ेगा, और इसी स्टेप को मैं Euclid's division algorithm बोलता हूँ। बात समझ में आई ना? अगेन, अ, क्लियरिटी के लिए मैं एक बार और चलता हूँ एक, अ, अपने पास एग्जाम्पल 2 पे। उन्होंने क्या कहा, using Euclid division algorithm find the HCF of 135 and 225। Clearly 225 is greater than 135, ठीक है ना। तो जब ये इससे बड़ा है तो अब मैं क्या करूंगा, 225 में 135 का डिवाइड दूंगा। In one time we get I think 90, या ठीक है ना। By Euclid's division lemma मुझे क्या मिला, 225 is equal to 135 into 1 और प्लस में रिमाइंडर कितना है अपने पास 90। Okay, remainder is not equal to 0, और जब ये 0 के इक्वल नहीं है तो मैं अभी फिर स्टेप को बढ़ाऊंगा। मैं 90 में, ये तो अपना स्टेप 1 था, ठीक है ना। अब मैं चलूंगा स्टेप सेकेंड। अब मैं 90 में डिवाइड दूंगा किसका, 135 in two times, no 1 times 90 and we get 39 4 45, ठीक है ना। मैं फिर इनका यूज करके 135 मुझे क्या मिल गया, 90 इन टू में 1 और प्लस में रिमाइंडर कितना हो गया मेरा 45, और यहाँ पे भी remainder is not equal to what, 0। अब मैं फिर इसको स्टेप थर्ड की तरफ ले चलूंगा। स्टेप थर्ड मेरा क्या है, 45 से मैं डिवाइड करूंगा 90 को and in 2 times we get 19 and remainder is 0। अब मैं क्या लिखूंगा, by Euclid's division, division lemma we get 90 is equal to 45 into 2 plus remainder 0। और मैंने क्या कहा था कि जब we get remainder is equal to 0 then its divisor is HCF of both numbers. तो मैंने क्या किया, रिमाइंडर अगर मेरा 0 है तो मेरा HCF क्या हो जाएगा, इन दोनों का HCF कितना हो जाएगा 45, क्योंकि यही इसका क्या है, डिवीजर था। बात समझ में आई ना? तो आई होप कि आप, अ, Euclid division lemma और Euclid's division algorithm को अच्छी तरीके से समझ पाए होंगे। बढ़ते हैं, अ, हम अपने अगले टॉपिक की तरफ, अ, इट मीन्स कि अपने एक्सरसाइज 1.1 की तरफ, ठीक है ना। Before that pause the video and note it down.